फाइनली jio ने अपना most awaited low budget smartphone Jio phone next launch कर दिया है और आज के इस वीडियो में हम jio के इस नए फ़ोन का कंप्लीट रिव्यू और एनालिसिस करेंगे। हेलो Friends, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त सलमान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel smart vidz. Friends, video start करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरे चैनल की अपडेट्स आपको मिलती रहें। टेक वर्ल्ड की लेटेस्ट अपडेट्स जानने के लिए मेरा टेक न्यूज़ का लेटेस्ट वीडियो जरूर चेकआउट करें, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगी। Friends, jio ने अपना लो बजट स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च कर दिया है और jio ने इस फोन से उन यूजर्स को टारगेट किया है जो अभी भी फीचर फ़ोन यूज़ करते हैं। jio अपने इस jio phone next के थ्रू फीचर फ़ोन यूज़ करने वाले या रूरल एरिया में रहने वाले यूज़र्स को फीचर फ़ोन से स्मार्टफोन पर शिफ्ट करना चाहता है और इसी से jio का यूज़र बेस भी बढ़ेगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं इस फ़ोन के वेरिएंट, कलर और प्राइस के बारे में। जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बताया था कि jio का ये फ़ोन एक लो बजट स्मार्टफोन है और इसी वजह से फ़ोन में हमें ज़्यादा रैम रोम ऑप्शंस देखने को नहीं मिलते। फ़ोन सिंगल वेरिएंट ऑप्शन के साथ आता है, दो G B RAM plus बत्तीस जी बी इंटरनल। और अगर हम प्राइस की बात करें तो वैसे तो इस फ़ोन की प्राइस है छः हज़ार चार सौ निन्यानवे, लेकिन इस फ़ोन को आप उन्नीस सौ निन्यानवे प्लस पाँच सौ एक की प्रोसेसिंग फीस देकर भी ई एम आई पर परचेस कर सकते हैं। फ़ोन को ई एम आई पर परचेस करने पर jio की तरफ से आपको काफ़ी सारे ऑफर्स भी दिए जाते हैं और यहाँ पर jio की तरफ से आपको चार प्लान ऑप्शंस मिलते हैं, जिनमें आपको रिचार्ज प्लस फ़ोन की ई एम आई का कंबाइंड प्लान दिया जाता है, जिन्हें आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। इन चार प्लान ऑप्शंस में से कोई भी एक प्लान के साथ आप जा सकते हैं, लेकिन अगर आप जो भी प्लान चूज करते हैं और अगर उस प्लान को आप कंपनी के दिए गए टाइम पीरियड के बीच में डिसकंटिन्यू करते हैं तो jio की तरफ से आपका ये फ़ोन बंद कर दिया जाएगा। jio के इस फ़ोन को परचेस करने के लिए आपको कोई भी डेबिट या क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट उन्नीस सौ निन्यानवे प्लस पाँच सौ एक रुपये की प्रोसेसिंग फीस देकर इस फ़ोन को परचेस कर सकते हैं और साथ में अपनी पसंद से इन चार प्लान ऑप्शंस में से कोई भी एक प्लान चूज कर सकते हैं। फ़ोन के कलर ऑप्शंस की बात करें तो jio के इस फ़ोन में हमें दो कलर ऑप्शंस मिलते हैं, ब्लैक और ब्लू। और वहीं अगर हम फ़ोन के डायमेंशंस की बात करें तो इस फ़ोन का साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं है और इन हैंड फील भी इस फ़ोन की अच्छी है। और अगर हम फ़ोन के वेट की बात करें तो इस फ़ोन का वेट है एक सौ सत्तर ग्राम्स। साइड से अगर हम देखें तो ये फ़ोन थोड़ा मोटा है, लेकिन उन यूज़र्स के लिए ये फ़ोन अच्छा है जो एक एवरेज साइज़ का फ़ोन पसंद करते हैं। फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक की है और डिज़ाइन वाइज ये फ़ोन ओके है। और वहीं अगर हम फ़ोन के फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो इस फ़ोन के बैक साइड हमें single camera setup with L E D flash मिलता है और उसके नीचे हमें jio की ब्रांडिंग मिलती है। और यहाँ फ़ोन के बैक साइड हमें स्पीकर ग्रिल भी मिलती है। फ्रेंड्स, फ़ोन का बैक ओपन हो जाता है और यहाँ पर हमें बैटरी इंसर्ट करने का ऑप्शन भी मिलता है। यहाँ फ़ोन के बैक साइड हमें ट्रिपल स्लॉट दिया गया है, जिसमें आप दो सिम और मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर सकते हैं।
Friends, एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखें, फ़ोन में आपको फर्स्ट स्लॉट में jio की सिम ही इंसर्ट करना है। फ़ोन के बॉटम साइड हमें माइक्रोफोन और एक micro U S B charging port मिलता है। फ़ोन के राइट साइड हमें वॉल्यूम रॉकर बटन और पावर बटन मिलता है। फ़ोन के फिजिकल ओवरव्यू के बाद अब हम बात करते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले की। Friends, jio के इस फ़ोन में हमें पाँच पॉइंट चार पाँच इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है। ये एक साठ हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले पैनल है जिसमें हमें seven twenty into fourteen forty pixel का resolution, eighteen is to nine का एस्पेक्ट रेशो और साथ में मिलता है गोरिल्ला ग्लास we three का प्रोटेक्शन। डिस्प्ले क्वालिटी इस फ़ोन की एवरेज या बिलो एवरेज कह सकते हैं और इस प्राइस पॉइंट पे आप ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। डिस्प्ले में विंग एंगल्स वगैरह भी ठीक ठाक मिल जाते हैं और आउटडोर्स के हिसाब से इस डिस्प्ले में आपको डिसेंट विजिबिलिटी मिल जाती है। वहीं अगर हम फ़ोन के प्रोसेसर की बात करें तो इस फ़ोन को पावर मिलता है क्वालकॉम दो सौ पंद्रह प्रोसेसर से। ये क्वाड कोर प्रोसेसर है जो वन पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड है और अट्ठाईस नैनोमीटर पर वर्क करता है। क्वालकॉम ने इस चिपसेट को दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च किया था और परफॉर्मेंस की बात करें तो लो एंड गेम्स और ऐप्स वगैरह आप आसानी से इस फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हैवी गेम्स और ऐप्स इस फ़ोन में आप यूज़ तो कर सकते हैं पर ये फ़ोन उतना फ्लुएंटली वर्क नहीं कर पाता। वैसे फ्रेंड्स, गेम और ग्राफिक्स जैसे टास्क को हैंडल करने के लिए इस फ़ोन में हमें एड्रीनो थ्री ज़ीरो एट वाला जी पी यू मिलता है जो ठीक ठाक काम करता है। और वहीं अगर हम बैटरी एफिशिएंसी की बात करें तो ये चिपसेट अट्ठाईस नैनोमीटर पर वर्क करता है और इसी वजह से फ़ोन में हमें नॉर्मल यूजेज पर एक दिन या उससे कम का बैटरी बैकअप मिल पाता है। वैसे फ्रेंड्स, jio के इस फ़ोन में हमें पैंतीस सौ एम एच की बैटरी और एक सेवन पॉइंट फाइव what का चार्जिंग एडाप्टर मिलता है with micro U S B cable. यहाँ इस सेगमेंट में मुझे थोड़ी सी कमी लगी इस फ़ोन के अंदर। मेरे हिसाब से jio को इस फ़ोन में चार हज़ार एम एच की बैटरी और एक टेन what का चार्जिंग एडाप्टर देना चाहिए था। एंटूटू स्कोर की बात करें तो jio के इस फ़ोन में हमें चौबीस हज़ार के आसपास का एंटूटू स्कोर मिलता है जो इस प्रोसेसर के हिसाब से ठीक है। स्टोरेज ऑप्शंस की बात करें तो इस सेगमेंट में ये फ़ोन एवरेज है। फ़ोन में हमें L P D D R three RAM और E M M C four point five का स्टोरेज मिलता है। सेंसर की बात करें तो jio के इस फ़ोन में हमें एक दो छोटे मोटे सेंसर मिल जाते हैं। फ़ोन में सिर्फ स्क्रीन लॉक का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर हमें फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट सेंसर का ऑप्शन नहीं मिलता। वहीं अगर हम ओ एस की बात करें तो jio के इस फ़ोन में हमें प्रगति ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है जो एंड्रॉयड इलेवन पर वर्क करता है। बेसिकली ये जो प्रगति ओ एस है ये एंड्रॉयड गो एडिशन की तरह वर्क करता है। लाइट ऐप्स वगैरह आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हैवी गेम्स और ऐप्स में ये ओ एस उतने अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाता। फाइनली कैमरे की बात करें तो jio phone next में हमें तेरह मेगापिक्सल का single rear camera with L E D flash मिलता है और फ्रंट में हमें आठ मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। कैमरा फीचर्स में हमें H D R, night mode, portrait mode जैसे ऑप्शंस मिलते हैं और यहाँ पर हमें एक फिल्टर मोड भी मिल जाता है जो बेसिकली एक स्नैपचैट का फीचर है और जिसकी वजह से कैमरा में हमें काफ़ी सारे फिल्टर्स मिल जाते हैं।
ये फिल्टर्स आपको स्नैपचैट की ऐप में मिलते हैं। वहीं अगर हम कैमरा क्वालिटी की बात करें तो jio के इस फ़ोन की कैमरा क्वालिटी ठीक है और प्राइस पॉइंट के हिसाब से भी इस फ़ोन का कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा है। फ्रेंड्स, ओवरऑल बात करें तो jio phone next एक एवरेज परफॉर्मेंस वाला फ़ोन है और प्राइस पॉइंट के हिसाब से ये फ़ोन ठीक है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.